हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA। आज मैं एक बार फिर से आप सबके लिए संस्कृत का एक नया प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूँ। इसमें मैं आपके लिए यूपीटीईटी के नए पैटर्न पर आधारित 100 प्रश्नों का संग्रह लेकर आया हूँ। इसके आपके 67 क्वेश्चन लास्ट पार्ट तक कंप्लीट हो गए थे, जो कि भाग 4 था। आज हम लोग इसका पार्ट 5 डिस्कस करेंगे। इसके अंतर्गत कुछ इंपॉर्टेंट संस्कृत के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, जो कि 100 क्वेश्चंस की सीरीज के अंतर्गत आते हैं। आगे के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे इस पार्ट में हम लोग, तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और एक एक क्वेश्चन को तैयार करते रहिए। सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सभी अलग-अलग फॉर्मेट पर आधारित हैं, यानी कि एक ही वीडियो में आपको अलग-अलग पैटर्न पर आधारित संस्कृत साहित्य के, संस्कृत व्याकरण के अन्य सभी प्रकार के क्वेश्चंस इसी में मिल जाएंगे और समझा दिए जाएंगे। तो कॉपी पेन लेके बैठ जाइए, एक एक क्वेश्चन को तैयार करते रहिए। और दोस्तों, अगर आपने पिछली वीडियोस ना देखी हो तो लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से वो पार्ट भी देख लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो रेड कलर के बटन को प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, उसके पास में लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो दोस्तों, मैं आपके 17 क्वेश्चन मैंने पार्ट फोर में पार्ट फोर में कंप्लीट करा दिए थे और 50 पहले करा दिए थे, तो ये टोटल मिला के 67 क्वेश्चन हो गए हैं। अब देखते हैं 18 नंबर क्वेश्चन से। 18 नंबर क्वेश्चन, शकुंतला के साथ दुष्यंत के राज दरबार तक कौन गई थी? प्रियंवदा, गौतमी, अनुसुईया या फिर मालविका? तो दोस्तों, शकुंतला के साथ गौतमी गई थी, इसका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। और दोस्तों, ये जो क्वेश्चन आपका पूछा गया ये अभिज्ञान शाकुंतलम ग्रंथ से पूछा गया है, जो कि कालिदास द्वारा रचित एक बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है। तो आपका ये क्वेश्चन पूछा गया, इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इसका 19 नंबर क्वेश्चन है, सही युक्ते प्रधाने में सूत्र है। तो इसमें आपको बताना है ये कौन सी विभक्त, कौन से कारक का सूत्र है? कर्म कारक का, करण कारक का, संप्रदान कारक का या फिर अपादान कारक का। सहयुक्ते प्रधाने, इसमें आपका करण कारक है। करण कारक कौन सा? तृतीया विभक्ति होता है और ये तृतीया विभक्ति का ही सूत्र है। तो दोस्तों, ये यदि यहाँ पर आपसे करण की जगह विभक्ति पूछी जाती तो आप उसमें तृतीया विभक्ति कर सकते थे, और कारक पूछा गया तो कर्ता ने कर्म को करण से, यानी कि तृतीया विभक्ति में कौन सा कारक आता है? करण कारक आता है। इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद 20 नंबर क्वेश्चन है, सूर्य अस्तम गते गोयाह ग्रहम अगच्छन, सूर्य में विभक्ति है चतुर्थी, पंचमी, सप्तमी या इनमें से कोई नहीं। ये एक आपको सूक्ति दे दी गई, एक आपको वाक्य दे दिया गया है और इसमें पूछा गया ये आपकी कौन, सूर्य जो इसमें लिखा हुआ है, सूर्य लिखा हुआ है इसमें, तो ये सूर्य कौन सी विभक्ति का रूप है? तो दोस्तों सूर्य लिखा हुआ है और ये सूर्य जो होता है ये किसके अंतर्गत आता है? अकारांत के अंतर्गत आता है। कौन सा अकारांत शब्द के अंतर्गत आता है? अकादा, अकारांत शब्द के अंतर्गत सप्तमी विभक्ति एक वचन में आपकी एक ही मात्रा लग जाती है। तो क्या हो गया, सूर्य में एक ही मात्रा जब लग जाएगी तो ये क्या हो जाएगा, सूर्य हो जाएगा, यानी कि आपका सप्तमी एक वचन का रूप है। ये आपको ट्रिक के माध्यम से याद करने होते हैं। सभी सूत्र मैं आपको जल्दी इनकी ट्रिक भी प्रोवाइड करा दूंगा। पहले ये आपके हंड्रेड क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाए, बाल विकास के कंप्लीट हो जाए, इसके बाद हम लोग अन्य टॉपिक पर बढ़ेंगे। तो दोस्तों इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो गया, सप्तमी विभक्ति और एक वचन में आता है सूर्य, ये आपका तैयार हो गया। इसके बाद अगला इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, बालक शब्द के चतुर्थी विभक्ति एक वचन का रूप है। तो दोस्तों बालक शब्द का पूछ दिया गया इसमें। अब बालक कौन सा है? बालक भी अकारांत है। अकारांत कौन से शब्द होते हैं जिसमें इसमें आपका अंतिम वर्ण देखा जाता है। अंतिम वर्ण में आपका यदि बड़े आ की मात्रा लगी होगी तो ये आपका बन जाएगा आकारांत शब्द। यदि कोई मात्रा नहीं लगी होगी तो ये आपका बन जाएगा अकारांत शब्द। यदि छोटी की मात्रा लगी होगी तो इसे इकारांत कहते हैं। इसी प्रकार आगे बड़ी ई की मात्रा के लिए इकारांत आता है। जिस प्रकार की आपकी मात्रा शब्द के अंत में लगी होगी वही आपका शब्द का रूप कहलाता है अकारांत। तो दोस्तों बालक भी सूर्य की तरह ही होगा, राम बालक ये सभी लगभग एक ही तरह के होते हैं, थोड़ा चेंजेस होते हैं इनमें। तो इसमें क्या पूछा गया, चतुर्थी विभक्ति एक वचन के रूप बताइए, बालकान, बालकाय, बालके, बालकात। तो दोस्तों इसमें आपको बालक के रूप तो आपको बिल्कुल रट लेने चाहिए, क्योंकि बालक के यदि आपको याद हो जाएंगे तो लगभग आपके बीस शब्द रूप आसानी से आप लोग याद कर सकते हैं सिर्फ एक ट्रिक के माध्यम से। चतुर्थी विभक्ति एक वचन में आय आता है, जो आपका मूल शब्द होता है उसमें यदि आय जोड़ देंगे तो ये आपका बन जाएगा चतुर्थी विभक्ति एक वचन का रूप। तो बालक में जब आय जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, बालकाय हो जाएगा। इस तरह से बालकाय लिख सकते हैं हम लोग। तो इसका आपका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, बालकाय इसका ऑप्शन है, बालक के चतुर्थी विभक्ति एक वचन के रूप। अब इसके बाद बढ़ते हैं ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन पर। अस्मद शब्द सप्तमी विभक्ति एक वचन का रूप है, मम, मयि, मया या मत। तो दोस्तों सप्तमी विभक्ति एक वचन के रूप पूछा गया अस्मद। अस्मद क्या होता है? अस्मद का मतलब मैं होता है, और सप्तमी विभक्ति एक वचन पूछा गया। सप्तमी विभक्ति का आपका जो पूरे रूप होते हैं अस्मद के, वो होते हैं मयि, आवेयो, अस्मासु। तो आपसे एक वचन पूछा गया, यानी कि आपका ऑप्शन होगा मयि। ये चीज़ आपको याद करनी पड़ेगी, या आप लोग रूप याद कर लेंगे तो आपके लिए आगे बहुत ही आसानी हो जाएगी CTET यूपीटेट दोनों के लिए, क्योंकि CTET में आपके जो पूरा पैरा पढ़ा जाता है वो बिना आप लोग इन रूप को जाने नहीं पढ़ सकते। तो दोस्तों इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन पर। तेरह के लिए संस्कृत में शब्द है त्रयोदशम, त्रिदश, त्रयोदश या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों गिनती याद करने की सबसे अच्छी ट्रिक क्या होती है, ट्वेंटी या फिफ्टी तक तो आप लोगों को रटी होनी चाहिए बिल्कुल गिनती, आंख बंद करके आपसे कोई पूछ दे तब भी आप बिल्कुल सही आंसर दें। तो त्रयोदश तो त्रयोदशम तो कैसे भी नहीं हो सकती है, क्योंकि इस तरह से नहीं लिखा जाता है। त्रिदश भी नहीं हो सकती है। आपसे सही पूछी गई तेरह के लिए संस्कृत में प्रयोग। हालांकि कुछ लोग इसमें देख के इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे और गलत कराएंगे, कहेंगे तीनों एक ही जैसे ऑप्शन है, कोई भी लगा सकते हैं। तो जो सी नंबर ऑप्शन है त्रयोदशा, तो यही वाला आपका बिल्कुल सही ऑप्शन हो गया। त्रयो का मतलब हो गया तीन, दशा का मतलब हो गया दस, जब इन दोनों को जोड़ लेंगे तो आ जाएगा तेरह। यही आपका सही ऑप्शन हो जाएगा। तेरह, तेरह को संस्कृत में त्रयोदशा कहा जाता है। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में आपको बताना षोडशा किसको कहा जाता है, ये काफ़ी कंफ्यूजन, कंफ्यूजिंग है और कई बार पूछा गया षोडशा किसको कहा जाता है। इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। अपने आंसर अधिक से अधिक संख्या में जरूर देते रहें ताकि आपको पता चलता रहे आपकी कैसी तैयारी चल रही है। अब बढ़ते हैं ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन पर। मेघदूतम किस छंद का प्रयोग है? तो इसमें आपको बताना मेघदूतम जो रचना है कालिदास जी की, इसमें किसका, किस छंद का प्रयोग है। दोस्तों पिछले पार्ट में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था मेघदूतम किसने, किसकी रचना है, तो दोस्तों ये कालिदास की रचना है। और इसके साथ ही साथ एक क्वेश्चन और पूछा था लच्छम किसे कहा जाता है, तो लच्छम एक लाख को कहा जाता है। लच्छम ये चीज़ आप लोग याद कर लीजिए, कभी-कभी पूछ दी जाती है जब पेपर टफ बनता है तो। और ये मेघदूतम किसने, कालिदास की रचना है, इसमें ये पूछा गया है कि इसमें किसका, कौन से छंद का प्रयोग किया गया है, श्रृगंधरा, मंदक्रांता, हरिणी या फिर शिखरणी। तो दोस्तों इसका आपका 24 नंबर का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, मंदक्रांता है। कौन सा छंद का प्रयोग किया गया, मंदक्रांता छंद का प्रयोग किया गया है। तो ये आपका वर्णिक छंद के अंतर्गत आता है। वैसे छंद आपके कितने, तीन प्रकार के होते हैं, मात्रिक, वर्णिक और मुक्त छंद। तो ये वर्णिक छंद के अंतर्गत आता है। और मंदक्रांता को कैसे पहचाना जाता है, इसमें आपके प्रत्येक चरण में सत्रह वर्ण होते हैं। कितने होते हैं, सत्रह वर्ण होते हैं। चूंकि वर्णिक छंद है तो इसका, इसका संबंध डायरेक्ट वर्ण से होगा, तो इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा बिल्कुल। और अच्छे से एक एक क्वेश्चन को देखते रहिए, तैयार करते रहिए। अब बढ़ते हैं ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन पर। मेघदूतम में मेघ को किस नदी से जल ग्रहण करने की सलाह दी गई है? मेघदूतम में मेघ को किस नदी से जल ग्रहण करने की सलाह दी गई, ये आपको बताना है। किस नदी से, यमुना, नर्मदा, जाह्नवी या फिर गोदावरी। एक इस क्वेश्चन का आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। मेघ को नर्मदा नदी से जल ग्रहण करने की सलाह दी गई है और ये मेघदूतम की एक प्रसिद्ध घटना है जिसके अंतर्गत ये क्वेश्चन पूछा था। बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, दुष्यंत के वंश का नाम क्या था? रघु, पुरु, कुरु, यदु। इसमें आपको बताना दुष्यंत राजा जो थे वो किस वंश से संबंध रखते थे, किस वंश से संबंधित थे। तो इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, पुरु सही ऑप्शन है। जो दुष्यंत के वंश का नाम है वो है पुरु। इसका ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है, उत्तर रामचरितम के तृतीय अंक का नाम क्या है? क्या नाम है? माया, छाया, उत्तरा या फिर रामा। तो दोस्तों इसका आपका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और ये जो उत्तर रामचरितम रचना है ये आपकी भवभूति की रचना है।
ये आप लोग याद कर लीजिए, नाम इनका इंपॉर्टेंट रचना है, भवभूति की रचना है और इसमें टोटल सात अंक हैं, ये मैंने आपको कल भी बताया था। इन चीज़ों को नोट जरूर कर ले कर लीजिए करिए, नहीं तो बाद में आप लोग कहेंगे कि ये चीज़ छोड़ दी थी मैंने, इस वजह से इन चीज़ों को नोट कर लीजिए। इसका आंसर होगा आपका छाया। इसके बाद बढ़ते हैं ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन पर। मुरला और तमसा कौन कौन है? सीता की सखियां, सेविकाएं, तपस्विनी या फिर नदियां, ये आपको बताना है। तो मुरला और तमसा नदियां हैं, इसका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ये आपकी प्राचीन काल की नदियां हैं जो कि गोदावरी नदी का की सहायक नदियां हैं। किसकी? गोदावरी नदी की सहायक नदियां, ये भी पूछा जा सकता है। गोदावरी की सहायक नदियां कौन सी हैं? तो मुरला और तमसा ये दोनों गोदावरी नदी की सहायक नदियां हैं। इसके बाद बढ़ते हैं ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन पर। त्वयं जीवितम का अर्थ है, त्वयं जीवितम का अर्थ बताना है आपको। तुम जीवित हो, तुम जियो, तुम जीवन हो, तुम्हारे जीते जी। तो दोस्तों त्वयं जीवितम इसका आपको बताना है। पहली बात तो ये आपका आज्ञावाचक रूप है, आज्ञावाचक रूप के रूप को लोट लकार भी कहा जाता है, इसके अंतर्गत है। और त्वयं जीवितम का अर्थ होगा तुम जीवन हो। सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, तुम तुम जीवन हो, यही इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। अब बढ़ते हैं थर्टी नंबर क्वेश्चन पर। हरिरम्यः में किस वर्ण का लोप है? सा, रा, विसर्ग या फिर या। तो दोस्तों इसमें आपका विसर्गों का लोप है। हरिरम्यः में किस वर्ण का लोप है? तो इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, विसर्गों का लोप है। आपके संस्कृत में कम से कम 25 मार्क्स आने चाहिए, इस प्रकार की आप लोग तैयारी करिए। मैं आपकी पूरी तैयारी में लगा हुआ हूँ और आपकी लाइव क्लासेस भी स्टार्ट कर दी हैं मैंने। तो दोस्तों मेरी लाइव क्लासेस से जुड़ जाइए और बता दूंगा कि आपको किस समय लाइव आना है, इसलिए लाइव क्लास से ज़रूर जुड़े। यदि आप लोग जुड़ना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब बढ़ते हैं थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन पर। यक्ष ने मेघ को किस मास के प्रथम दिवस के अंतर्गत देखा था? तो दोस्तों यक्ष ने चैत्र, श्रावण, माघ या फिर आषाढ़। तो दोस्तों ये यक्ष ने मेघ को किस माघ में के प्रथम दिवस पर देखा था? इसका डी नंबर ऑप्शन सही है, आषाढ़ में देखा था। और ये जो प्रसिद्ध घटना है मेघदूत, मेघदूतम के अंतर्गत की घटना है, जिस-, जिसमें यक्ष अपनी प्रेमिका की प्रतीक्षा कर रहे हैं और इसका सुंदर, बिल्कुल सुंदर वर्णन किया है कालिदास जी ने। मेघदूतम के अंतर्गत की रचना है, तो ये आषाढ़ के प्रथम दिवस की रचना है। अब बढ़ते हैं थर्टी टू नंबर क्वेश्चन पर। विदिशा नगरी में कौन सी नदी थी? नर्मदा, गोदावरी, सिंधु या फिर वेत्रवती। तो दोस्तों विदिशा नगरी में आपकी डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, वेत्रवती नदी थी। और इसका जो इस समय नाम है वो बेतवा नदी है। आप लोगों ने नाम सुना होगा, बेतवा नदी कौन सी है? वेत्रवती नदी का ही दूसरा नाम है। और ये जो क्वेश्चन पूछा गया ये भी मेघदूतम रचना के अंतर्गत पूछा गया है। तो ये हिंदी साहित्य का इम्पोर्टेंट, ये संस्कृत साहित्य का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। संस्कृत साहित्य आप लोग जरूर अच्छे से तैयार कर लीजिए। अब बढ़ते हैं थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन पर। कृतांतः का क्या अर्थ है? जिसका अंत कर दिया गया, जिसने अंत कर दिया, कृतार्थ या फिर दैव। यहाँ रा नहीं होगा, अंत है ये केवल, तो इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा बिल्कुल। जिसने अंत कर दिया हो या अंत करने वाला या अंत करना चाहता हो उसे कृतांतः कहा जाता है। क्या कहते हैं? कृतांत कहा जाता है। इसका आपका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब अगला थर्टी फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, नागेंद्र का अर्थ है। नागेंद्र का क्या अर्थ है ये बताना है। नागों का राजा, नागलोक का स्वामी, श्रेष्ठ हाथी या फिर पर्वतराज। तो दोस्तों इसका आपका सी नंबर ऑप्शन है श्रेष्ठ हाथी, इसी को कहा जाता है नागेंद्र। ये भी आपका ग्रंथ से संबंधित क्वेश्चन है। इसका आपका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, श्रेष्ठ हाथी। और इसे नागेंद्र को सर्प भी कहा जाता है। अब आज के अंतिम क्वेश्चन 35 नंबर क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। ये आज आपके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे। इसके आगे के क्वेश्चन भी जल्द आपको मिल जाएंगे। इस पार्ट में मैंने आपके 18 क्वेश्चन कंप्लीट करवा दिए हैं और जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है इसका आंसर जरूर दे दें अधिक से अधिक संख्या में, और आगे के लाइव क्लासेस के बारे में भी ज़रूर बताएं। और दोस्तों अगर आपने पिछले पार्ट्स की वीडियो ना देखी हो तो यूपीटीईटी 2018 नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां से आप लोग सभी पार्ट देख सकते हैं। और अन्य वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब 35 नंबर क्वेश्चन है, अभिज्ञान शाकुंतलम में कण्व ऋषि को किस अन्य नाम से वर्णित किया गया है? भरद्वाज, वशिष्ठ, गौतम या फिर कश्यप। तो इसमें आपको बताना है किस नाम से अभिज्ञान शाकुंतलम में कण्व ऋषि को बताया गया है। तो दोस्तों इसका आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, कश्यप ऋषि को कण्व ऋषि के नाम से जाना जाता है। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और ये आज आपके 18 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। दोस्तों आज के इस पार्ट में इतना ही। बचे हुए क्वेश्चन को भी मैं जल्द ही आपके कंप्लीट करवा दूंगा और ये सभी क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन बचे हुए हैं सभी को ऐसे ही पूरे व्याख्या सहित हल कर दूंगा। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें, अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कर दें और कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन का आंसर देना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों।